हेलो फ्रेंड्स, अगर आप भी अपने बच्चे के passport के लिए अप्लाई करने के बारे में सोच रहे हैं तो आपके माइंड में जरूर क्वेश्चन आता है कि हमारे बच्चे की जो एज है वो 18 ईयर से कम है, क्या हम passport के लिए अप्लाई कर सकते हैं? तो इसका जो आंसर है वो है यस, यानी कि आप यहाँ पर passport के लिए इजीली अप्लाई कर सकते हैं अगर आपके बच्चे की एज 18 ईयर से कम है। तो इस केस में आपको क्या करना होगा, माइनर कैटेगरी के अंडर passport के लिए अप्लाई करना होगा। तो passport के लिए कैसे अप्लाई करना है, कंप्लीट डिटेल आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे।
minor passport के लिए अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपने गूगल क्रोम में passport India dot G O V dot in enter करना है। तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको शो होगा। यहाँ आपने न्यू यूज़र रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो इतना करने के बाद यहाँ पर रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हो जाता है। तो आपने यहाँ पर अपनी सारी डिटेल्स एंटर करनी है। तो यहाँ आपने इस बात का ध्यान रखना है कि आपकी सारी डिटेल्स बिल्कुल सही होनी चाहिए, किसी भी डिटेल में किसी भी टाइप की कोई मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। डिटेल्स एंटर करने के बाद रजिस्टर के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो यहाँ पर सक्सेसफुली डन हो जाता है और आपको यहाँ पर passport इंडिया की तरफ से एक मेल आईडी भी सेंड की जाती है। इस मेल में आपको एक लिंक भी सेंड कर दिया जाता है। आपने इस लिंक को ओपन करना है और अपनी लॉगिन आईडी एंटर करनी है और लॉगिन करना है। तो अब आपके सामने एप्लीकेंट होम में बहुत सारे ऑप्शन शो होते हैं। आपने यहाँ पर first option apply for fresh passport और री इशू ऑफ passport वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ हमारे पास passport टाइप में बहुत सारे ऑप्शंस गिवन हैं। सबसे पहले हमसे यहाँ पर अप्लाइंग फॉर के बारे में पूछा गया है कि आप यहाँ पर फ्रेश passport के लिए अप्लाई कर रहे हैं या री इशू ऑफ passport के लिए। तो हम यहाँ पर फ्रेश passport के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो इसलिए हमने यहाँ पर फ्रेश passport ही सिलेक्ट करना है। देन टाइप ऑफ एप्लीकेशन में हम नॉर्मल सिलेक्ट करेंगे, क्योंकि अगर आप जल्दी अपना passport बनवाना चाहते हैं तो ही आप यहाँ पर तत्काल वाला ऑप्शन सिलेक्ट करोगे। देन बुकलेट टाइप के बारे में हमसे पूछा गया है कि आप यहाँ पर कितने पेजेस वाले passport के लिए अप्लाई कर रहे हैं। तो हम यहाँ पर 36 पेजेस वाले passport के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, तो इसलिए हम यहाँ पर 36 पेजेस वाला ऑप्शन ही सिलेक्ट करेंगे और नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो इतना करने के बाद हमने यहाँ पर एप्लीकेंट डिटेल्स एंटर करनी है, यानी कि यहाँ हमने माइनर की डिटेल्स एंटर करनी है। सबसे पहले given name, then surname, gender और कुछ क्वेश्चंस, इनके आंसर्स हमने देने हैं। तो इनके आंसर्स आपने यहाँ पर येस या नो में देने हैं। अपनी डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी है, स्टेट डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करना है, मैरिटल स्टेटस सिलेक्ट करना है। देन आपसे सिटीजनशिप के बारे में पूछा गया है कि आप इंडियन सिटीजन कब से हैं, तो हम यहाँ पर बाय बर्थ से ही हैं, तो इसलिए हमने यहाँ पर बाय बर्थ वाला ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे। एम्प्लॉयमेंट टाइप सिलेक्ट करना है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन सिलेक्ट करनी है। देन ई सी आर कैटेगरी के बारे में पूछा गया है। अगर माइनर की क्वालिफिकेशन टेंथ क्लास है तो आप यहाँ पर येस वाला ऑप्शन सिलेक्ट करोगे, अदरवाइज आपने यहाँ पर नो वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना है। देन आपने नीचे आई एग्री के चेकबॉक्स पर टिक करना है और सेव माई डिटेल्स के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब नेक्स्ट में हमने अपनी फैमिली डिटेल्स एंटर करनी है। सबसे पहले हमने फादर का गिवन नेम एंटर करना है, then surname, after that mother का नेम, मदर का सरनेम एंटर करना है।
आप यहाँ पर अपने गार्जियंस की भी डिटेल्स एंटर कर सकते हैं। यहाँ हमने minor passport के केस में माइनर के पेरेंट्स के passport की भी डिटेल्स एंटर करनी है। तो आप यहाँ पर फादर या मदर किसी भी एक के passport की डिटेल्स एंटर करोगे, देन आपने सेव माई डिटेल्स के ऑप्शन पर क्लिक करना है और नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब नेक्स्ट पेज पर हमने अपने प्रेजेंट रेजिडेंशियल एड्रेस से रिलेटेड डिटेल्स एंटर करनी है। सबसे पहले हमसे पूछा गया है कि क्या आपका present address out of India है। अगर है तो आप यहाँ पर येस वाला ऑप्शन सिलेक्ट करोगे, अदरवाइज़ आपने यहाँ पर नो वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना है। देन हाउस नंबर और स्ट्रीट नेम एंटर करना है, विलेज, टाउन और सिटी नेम एंटर करना है, स्टेट, डिस्ट्रिक्ट और पुलिस स्टेशन सिलेक्ट करना है, पिन कोड एंटर करना है, मोबाइल नंबर एंटर करना है, ईमेल आईडी एंटर करनी है। देन आपसे यहाँ पर पूछा गया है कि क्या आपका परमानेंट एड्रेस अवेलेबल है, अगर है तो आपने यहाँ पर येस वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना है, अदरवाइज़ आपने यहाँ पर नो वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना है। देन आपने सेव माई डिटेल्स के ऑप्शन पर क्लिक करना है और नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब नेक्स्ट आपने यहाँ पर इमरजेंसी कॉन्टैक्ट से रिलेटेड डिटेल्स एंटर करनी है। इसमें आप अपनी किसी भी फ्रेंड या फैमिली मेम्बर की डिटेल्स एंटर कर सकते हैं। सबसे पहले आपने उसका name, then mobile number, email ID से रिलेटेड डिटेल्स एंटर करनी है। सेव माई डिटेल्स के ऑप्शन पर क्लिक करना है और नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब अदर डिटेल्स में हमसे यहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं, इनमें हमने नो वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना है, सेव माई डिटेल्स के ऑप्शन पर क्लिक करना है और नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब हमें यहाँ पर हमारी डिटेल्स शो होंगी। ये सेम डिटेल्स हमें हमारे passport पर भी शो होंगी। हमने अपनी सारी डिटेल्स को चेक करना है। तो अगर आपको लगता है कि कहीं पर कोई मिस्टेक हुई है तो आप उसे रेक्टिफाई भी कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि सारी डिटेल्स बिल्कुल सही हैं तो आपने यहाँ पर नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो इतना करने के बाद यहाँ पर सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म ओपन हो जाता है। तो यहाँ हमने अपने डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं। सबसे पहले प्रूफ ऑफ बर्थ में हमने अपना एक डॉक्यूमेंट सिलेक्ट करना है। Then proof of present residential address में हमने अपना एक डॉक्यूमेंट सिलेक्ट करना है। तो अब नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पर बात आती है एनेक्सर्स की, कि यहाँ आपने इन चारों एनेक्सर्स में से कोई भी दो एनेक्सर सिलेक्ट करने हैं। देन प्लेस एंटर करना है, डेट ऑलरेडी सिलेक्टेड है, आई एग्री के चेकबॉक्स पर टिक करना है, सेव माई डिटेल्स के ऑप्शन पर क्लिक करके नेक्स्ट हमने सबमिट फॉर्म के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो अब हमने अपने passport ऑफिस की अपॉइंटमेंट बुक करनी है। इसके लिए हमने दोबारा होम पेज पर बैक आ जाना है और लॉगिन करना है। इसके लिए आपने यहाँ पर अपनी लॉगिन आईडी एंटर करनी है, कैप्चा कोड एंटर करना है और लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ हमने लेफ्ट साइड में व्यू सेव्ड सबमिटेड एप्लीकेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, अपनी एप्लीकेशन सिलेक्ट करनी है और पे एंड शेड्यूल अपॉइंटमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो अब हमने पेमेंट करने के लिए एक पेमेंट मोड सिलेक्ट करना है और अपनी अपॉइंटमेंट भी शेड्यूल करनी है। इसके लिए आपको यहाँ पर शेड्यूल अपॉइंटमेंट का ऑप्शन शो होगा। आपने इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और अपना near by passport office select करना है, कैप्चा कोड एंटर करना है और नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है।
अब यहाँ इस कैलेंडर में से आप कोई भी डेट सिलेक्ट कर सकते हो। जो डेट रेड कलर में आपको शो हो रही हैं वो डेट्स अवेलेबल नहीं हैं। जो ग्रीन कलर में आपको डेट शो हो रही हैं वही डेट्स आपको यहाँ पर अवेलेबल हैं। तो आप इनमें से कोई भी एक डेट सिलेक्ट करोगे तो सेम उसी डेट और टाइमिंग पर आपने passport सेवा केंद्र विजिट करना है। अब बात आती है कि जब आप passport सेवा केंद्र विजिट करोगे तो आपने यहाँ पर अपने कौन कौन से डॉक्यूमेंट अपने साथ कैरी करने हैं। तो सबसे पहले आपने जो अपना एप्लीकेशन फॉर्म है वो अपने साथ कैरी करना है, फिर आपने अपना आधार कार्ड लेकर जाना है। अगर माइनर टेंथ क्वालिफाइड है तो उसने अपनी टेंथ क्लास की मार्कशीट भी अपने साथ कैरी करनी है और माइनर के जो पेरेंट्स हैं उनके पासपोर्ट्स भी साथ में कैरी करने हैं। तो इन सब documents के साथ आपने passport सेवा केंद्र विजिट करना है। तो अब अगर आप वहाँ पर सारी टर्म्स एंड कंडीशंस को सेटिस्फाई कर देते हैं तो आपकी जो एप्लीकेशन फ़ाइल है वो वहाँ पर सबमिट कर ली जाती है और next step passport police verification के लिए सेंड कर दी जाती है। passport पुलिस वेरिफिकेशन में क्या क्या होता है, कौन कौन से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कौन कौन से डॉक्यूमेंट शो करने होते हैं, तो इन सब के क्वेश्चंस के आंसर्स अगर आप जानना चाहते हैं तो इससे रिलेटेड डिटेल्ड वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी, आप वहां जाकर देख सकते हैं। तो वहाँ पर अगर आप सारी टर्म्स एंड कंडीशन को सेटिस्फाई कर देते हैं तो आपका जो passport है वो प्रिंटिंग के लिए सेंड कर दिया जाता है। तो कुछ ही दिनों में आपका जो passport है वो कोरियर की हेल्प से आपके घर तक डिलीवर कर दिया जाता है।
आई होप आपको क्लियर होगा कि कैसे आप घर बैठे बैठे minor passport के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपके सारे डाउट्स क्लियर होंगे। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। So this is the end of my video. अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for listening and thank you everyone.